नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम cpct exam March 2024 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा cpct exam March 2024 के लिए पार्ट नंबर 11 है। इस वीडियो में हम cpct exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी cpct exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिलते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें क्योंकि पेपर में एक क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, ब्लैंक यूटिलिटी हार्ड डिस्क पर गैर जरूरी फाइलों को पहचानती है, मतलब खोज निकालती है और तब उन्हें इरेज कर देती है जब उपयोगकर्ता विंडोज ओएस उन्हें इरेज करने की अनुमति दे। ब्लैंक यूटिलिटी हार्ड डिस्क पर गैर जरूरी मतलब अनयूज्ड फाइल्स को पहचानती है और खोज निकालती है, मतलब सर्च करती है और तब उन्हें इरेज कर देती है, मतलब डिलीट कर देती है जब यूजर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम उन्हें इरेज करने की अनुमति दे। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में ऐसी कौन सी यूटिलिटी होती है जो हार्ड डिस्क पर गैर जरूरी फाइल्स को आइडेंटिफाई करती है, मतलब अनयूज्ड फाइल को आइडेंटिफाई करती है और उन्हें सर्च करती है, और यदि यूजर परमिशन देता है तो उन्हें इरेज भी कर देती है। यूटिलिटी मतलब क्या होता है? यूटिलिटी मतलब ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि कंप्यूटर सिस्टम का मेंटेनेंस करते हैं। ऐसे सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर सिस्टम का मेंटेनेंस करते हैं, कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को बढ़ा देते हैं, वह कहलाते हैं यूटिलिटी प्रोग्राम। ऐसा यूटिलिटी प्रोग्राम जो हार्ड डिस्क से अनयूज्ड फाइल को सर्च करता है, शो करता है और परमिशन मिलने पर उन्हें हटा देता है, वह कहलाता है डिस्क क्लीनअप। डिस्क क्लीनअप क्या करेगा? हमारी हार्ड डिस्क से अनयूज्ड फाइल्स को सर्च करेगा, उन्हें हमारे सामने शो करेगा और यदि यूजर उन्हें डिलीट करना चाहे तो डिलीट भी कर सकता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, disk cleanup. Disk cleanup एक यूटिलिटी प्रोग्राम होता है जो कि अनयूज्ड फाइल्स को सर्च करता है, शो करता है, यूजर इन फाइल को डिलीट भी कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, disk cleanup. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राथमिक मेमोरी है? निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राथमिक मेमोरी है? यह क्वेश्चन मेमोरी से संबंधित है। मेमोरी से संबंधित हमें चार मेमोरी के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राथमिक मतलब प्राइमरी मेमोरी है। प्राइमरी मेमोरी कंप्यूटर में जो मेमोरी होती है उसको दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी वह मेमोरी होती है जो डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट होती हैं। ऐसी मेमोरी जो डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट होती हैं वह कहलाती हैं प्राइमरी मेमोरी, और ऐसी मेमोरी जो डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट नहीं होती हैं वह कहलाती हैं सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी की स्पीड फास्ट होती है, सेकेंडरी मेमोरी की स्पीड स्लो होती है। प्राइमरी मेमोरी की जो डेटा स्टोरेज कैपेसिटी होती है वह कम होती है, जबकि सेकेंडरी मेमोरी की डेटा स्टोरेज कैपेसिटी अधिक होती है। हमें चार मेमोरी के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राथमिक मतलब प्राइमरी मेमोरी है। प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहा जाता है। प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहा जाता है। प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहते हैं, जो कि यहां पर दी गई है रैम। हार्ड डिस्क एक सेकेंडरी मेमोरी है, सीडी भी एक सेकेंडरी मेमोरी है, पेन ड्राइव भी एक सेकेंडरी मेमोरी है। जो रैम है, रैम एक प्राइमरी मेमोरी है जिसका फुल फॉर्म होता है random access memory. Random access memory. RAM एक वोलेटाइल मेमोरी होती है। वोलेटाइल मतलब अस्थायी मेमोरी होती है। रैम में डेटा को टेम्परेरी लेवल पर स्टोर किया जाता है। जब तक कंप्यूटर ऑन रहता है तब तक रैम में डेटा स्टोर रहता है। कंप्यूटर के ऑफ होने पर रैम से डेटा डिलीट हो जाता है। मतलब रैम एक प्राइमरी मेमोरी है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रैम। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, सीडी का फुल फॉर्म क्या है? सीडी का फुल फॉर्म है compact disc. Compact disc CD एक ऑप्टिकल डिस्क होती है जो कि 700 एमबी तक डेटा को स्टोर कर सकती है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी रैम। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से माइक्रोप्रोसेसर के दो मुख्य कंपोनेंट्स हैं? निम्न में से कौन से माइक्रोप्रोसेसर के दो मुख्य कंपोनेंट हैं? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शन में से कौन से दो माइक्रोप्रोसेसर के दो मेन कंपोनेंट हैं। माइक्रोप्रोसेसर मतलब हमारे कंप्यूटर का प्रोसेसर।
जिसे हम सीपीयू भी कहते हैं। सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे प्रोसेसर भी कहा जाता है, माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है, जो कि हमारे कंप्यूटर का ब्रेन होता है, मस्तिष्क होता है। कंप्यूटर में जो भी प्रोसेसिंग की जाती है वह सभी प्रोसेसर के द्वारा ही की जाती है। हमें यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन से माइक्रो प्रोसेसर के दो मुख्य कंपोनेंट हैं। जो माइक्रो प्रोसेसर है या प्रोसेसर है या सीपीयू है, इसके तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, एएलयू, सीयू और मेमोरी। जो हमारा सीपीयू या प्रोसेसर है उसके तीन मेन कंपोनेंट हैं। एएलयू मतलब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीयू मतलब कंट्रोल यूनिट और मेमोरी। और सीपीयू के अंदर जो मेमोरी होती है वह होती है रजिस्टर। रजिस्टर जो कि साइज में सबसे छोटी और स्पीड में सबसे अधिक फास्ट मेमोरी होती है, रजिस्टर सीपीयू के अंदर होते हैं, प्रोसेसर के अंदर होते हैं। तो सीपीयू या प्रोसेसर के तीन मेन कंपोनेंट हैं, एएलयू, सीयू और मेमोरी। मेमोरी मतलब रजिस्टर, जो कि साइज में सबसे छोटी और सबसे फास्ट मेमोरी होती है। अब इन तीनों में से हमें देखना है कौन से दो कंपोनेंट यहां पर दिए गए हैं, कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। यह दोनों सीपीयू मतलब माइक्रो प्रोसेसर के कंपोनेंट हैं। एक और होता है मेमोरी मतलब कि रजिस्टर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, control unit और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, यह दोनों ही सीपीयू या प्रोसेसर के मेन कंपोनेंट हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? एसएमपीएस का फुल फॉर्म होता है switched mode power supply, switched mode power supply. इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, control unit and arithmetic logic unit. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब सर्वर है? निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब सर्वर है? यह क्वेश्चन इंटरनेट से संबंधित है। हमें यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब सर्वर है। वेब सर्वर क्या होता है? वेब सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर होता है जिस पर वेबसाइट को होस्ट किया जाता है। वेबसाइट को होस्ट किया जाता है मतलब वेबसाइट को स्टोर किया जाता है। वेबसाइट बनाने के बाद उस वेबसाइट को इंटरनेट पर अपलोड करना होता है। इस प्रक्रिया को कहा जाता है वेब होस्टिंग। वेबसाइट बनाने के बाद वेबसाइट को इंटरनेट पर अपलोड करने की प्रक्रिया को वेब होस्टिंग कहा जाता है। और जो वेबसाइट होस्ट होती है वह वेब सर्वर पर होती है। वेब सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर है जो वेबसाइट को होस्ट करने की सुविधा प्रदान करता है। हमें चार ऑप्शन दिए गए थे। हमसे पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब सर्वर है। वेब सर्वर है यहां पर अपाचे। अपाचे एक वेब सर्वर होता है जो कि वेबसाइट को होस्ट करने की सुविधा प्रदान करता है।
एक होता है वेब ब्राउजर। वेब ब्राउजर क्या है? वेब ब्राउजर तो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसमें हम वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करते हैं, वह वेब ब्राउजर है। जबकि वेब सर्वर क्या कहलाता है? ऐसा कंप्यूटर, ऐसा सॉफ्टवेयर जो वेबसाइट को होस्ट करने की सुविधा प्रदान करता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अपाचे एक वेब सर्वर होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपन ऑफिस राइटर के किस टैब में ऑटो करेक्ट विकल्प उपलब्ध है? ओपन ऑफिस राइटर के किस टैब में ऑटो करेक्ट ऑप्शन उपलब्ध है? यह क्वेश्चन ओपन ऑफिस राइटर से पूछा गया है। ओपन ऑफिस राइटर क्या है? ओपन ऑफिस राइटर एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, जिस प्रकार से आप एमएस वर्ड का यूज करते हो, एमएस वर्ड भी एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, उसी प्रकार से ओपन ऑफिस राइटर भी एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जो कि टाइपिंग करने की, फॉर्मेटिंग करने की, एडिटिंग करने की सुविधा प्रदान करता है। जिस प्रकार से एमएस वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, उसी प्रकार से ओपन ऑफिस राइटर भी एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है ओपन ऑफिस राइटर के किस टैब में ऑटो करेक्ट विकल्प उपलब्ध है। ऑटो करेक्ट क्या होता है? ऑटो करेक्ट एक ऐसा फीचर है जो छोटी मोटी मिस्टेक को ऑटोमेटिक करेक्ट कर देता है। जब हम टाइपिंग करते हैं और टाइपिंग में यदि हमसे कोई छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन उसको ऑटोमेटिक सुधार देता है। और ओपन ऑफिस राइटर के टूल्स टैब में ऑटो करेक्ट ऑप्शन उपलब्ध होता है टूल्स टैब में। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, tools tab. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ब्लैंक का उपयोग चित्रों या दस्तावेजों को डिजिटाइज करने हेतु और इसे कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। एक ब्लैंक का उपयोग चित्रों मतलब इमेजेस या दस्तावेजों मतलब डॉक्यूमेंट को डिजिटाइज करने हेतु और इसे कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन हमसे यह पूछा गया है कि जो चार हमें डिवाइस दी गई हैं, इन चारों डिवाइस में से ऐसी कौन सी डिवाइस है जिसके माध्यम से हम किसी इमेज मतलब चित्रों या किसी डॉक्यूमेंट मतलब दस्तावेज को डिजिटाइज कर सकते हैं। डिजिटाइज करने का मतलब क्या है? आपके पास यदि कोई हार्ड कॉपी आउटपुट है, कोई लेटर है, कोई डॉक्यूमेंट है, कोई इमेज है, उसको स्कैन करके कंप्यूटर में इनपुट कर देना, वह कहलाता है डिजिटाइज। मतलब ऑफलाइन या फिजिकल कॉपी आउटपुट को हमें स्क्रीन पर यदि शो करना है तो हम उसे क्या करेंगे, डिजिटाइज कर देंगे, मतलब डिजिटल फॉर्मेट में बदल देंगे, जिसके लिए किसका यूज किया जाता है, स्कैनर का। स्कैनर क्या करता है, किसी डॉक्यूमेंट, किसी लेटर, किसी इमेज को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में बदल देता है। सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में यदि हमारे पास हार्ड कॉपी आउटपुट है और उसे हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में बदलना है तो हम स्कैनर का यूज करते हैं। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस होती है जो कि किसी डॉक्यूमेंट, किसी इमेज, किसी लेटर को स्कैन करती है, मतलब डिजिटल फॉर्मेट में बदलती है और फिर उसे स्क्रीन पर शो किया जा सकता है। तो स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है जो कि हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्कैनर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक्सेस विधि का उपयोग चुंबकीय टेप में किया जाता है? निम्नलिखित में से किस एक्सेस विधि का उपयोग चुंबकीय टेप में किया जाता है? यह क्वेश्चन मेमोरी से संबंधित है। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस मेथड का उपयोग मैग्नेटिक टेप में किया जाता है। चुंबकीय टेप मतलब मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप क्या है? जो मैग्नेटिक टेप है वह एक सेकेंडरी मेमोरी होती है, सेकेंडरी मेमोरी जो कि सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड पर वर्क करती है। सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड। जो मैग्नेटिक टेप है वह एक सेकेंडरी मेमोरी का एग्जाम्पल है। आपने देखा होगा कुछ सालों पहले कैसेट यूज की जाती थी, कैसेट जिसमें रील लगी होती थी, जिसके अंदर ऑडियो डेटा को स्टोर किया जाता था, वह कैसेट कहलाती है मैग्नेटिक टेप, जिसमें हम डेटा को परमानेंट स्टोर कर सकते थे। सेकेंडरी मेमोरी का एग्जाम्पल है। और जो चुंबकीय टेप मतलब मैग्नेटिक टेप होती थी, उसमें यदि 10 गाने हमें स्टोर करने हैं, 10 सॉन्ग्स को स्टोर करना है, तो उनको स्टोर करने का एक निश्चित क्रम होता था और जब हम वह गाने सुनते थे, प्ले करते थे, तब उसी क्रम में उन सभी सॉन्ग्स को प्ले किया जाता था। यह मेथड कहलाती है sequential access method. Sequential access method मतलब डेटा को स्टोर करने का और डेटा को प्राप्त करने का एक फिक्स सीक्वेंस होता है, निश्चित क्रम होता है, वह कहलाता है सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड। तो जो मैग्नेटिक टेप है वह एक सेकेंडरी मेमोरी का एग्जाम्पल है जो कि सीक्वेंशियल एक्सेस डिवाइस भी कहलाती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, sequential access. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सीपीयू का एक भाग नहीं है? निम्न में से कौन सा सीपीयू का एक भाग नहीं है? यह क्वेश्चन हमने आज की वीडियो में ही समझा था, जब हमसे क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन से दो माइक्रो प्रोसेसर के मेन कंपोनेंट हैं, वहां पर भी हमने यही क्वेश्चन समझा था। आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन से रिलेटेड कई प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा सीपीयू का एक भाग नहीं है। सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे हम प्रोसेसर भी कहते हैं, जिसे माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है। सीपीयू जिसे प्रोसेसर या माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है। सीपीयू के तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, एएलयू, सीयू और मेमोरी। सीपीयू के अंदर जो मेमोरी होती है वह होती है रजिस्टर। रजिस्टर जो कि साइज में सबसे छोटी मेमोरी होती है और स्पीड में सबसे अधिक फास्ट मेमोरी होती है। यह क्वेश्चन हमने आज की वीडियो में ही प्रीवियस क्वेश्चन के साथ समझा था। जो सीपीयू है मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे प्रोसेसर या माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है, इसके तीन मेन कंपोनेंट हैं। एएलयू मतलब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीयू मतलब कंट्रोल यूनिट और मेमोरी। मेमोरी कौन सी होती है सीपीयू के अंदर? रजिस्टर, जो कि साइज में सबसे छोटी और सबसे फास्ट मेमोरी होती है। मतलब आंसर हो जाएगा option number C, visual display unit CPU का भाग नहीं है। विजुअल डिस्प्ले यूनिट तो मॉनिटर को कहा जाता है, मॉनिटर को। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, visual display unit मतलब वीडीयू सीपीयू का भाग नहीं है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडोज 7 में प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर को लॉन्च करने के लिए स्टार्ट सर्च बॉक्स में किस कमांड को टाइप किया जाना चाहिए? विंडोज 7 में प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर को लॉन्च करने के लिए स्टार्ट सर्च बॉक्स में किस कमांड को टाइप किया जाना चाहिए? यह क्वेश्चन विंडोज 7 से पूछा गया है। विंडोज 7 क्या है? विंडोज 7 एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के कई वर्जन्स अवेलेबल हैं, जैसे कि Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11। हमसे पूछा गया है विंडोज 7 में प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर को लॉन्च करने के लिए स्टार्ट सर्च बॉक्स में किस कमांड को टाइप किया जाना चाहिए। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फीचर होता है प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर। यह फीचर क्या करता है?
हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर हम जो भी स्टेप्स रन करते हैं उन सभी स्टेप्स को रिकॉर्ड करता है और इमेज के रूप में उन सभी स्टेप्स को स्टोर कर देता है, एक फाइल बनाकर सेव कर देता है। मतलब हमारे कंप्यूटर पर हम जो जो स्टेप परफॉर्म करेंगे सभी स्टेप को एक इमेज के रूप में यह रिकॉर्ड कर, करता जाएगा और सभी इमेजेस की एक फाइल बनाकर हमारे पास सेव कर देगा। वह होता है प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर, जिसको लॉन्च करने के लिए मतलब ओपन करने के लिए P S R dot E X C command को टाइप करना होता है। पी एस आर मतलब problem steps recorder, E X C का मतलब होता है एग्जीक्यूटेबल। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, P S R dot E X C command को सर्च बॉक्स में टाइप करके हम प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर को लॉन्च कर सकते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलईडी प्रिंटर किस सेमीकंडक्टर डिवाइस का उपयोग करता है? एलईडी प्रिंटर किस सेमीकंडक्टर डिवाइस का उपयोग करता है? यह क्वेश्चन प्रिंटर से संबंधित है। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, एलईडी प्रिंटर किस सेमीकंडक्टर डिवाइस का उपयोग करता है? एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Light emitting diode. Light emitting diode. तो जो एलईडी प्रिंटर है इसमें light emitting diode semiconductor device का यूज किया जाता है। यदि आपको एलईडी का फुल फॉर्म पता है तो वही तो इस क्वेश्चन का आंसर है। एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Light emitting diode. तो जो एलईडी प्रिंटर होते हैं उसमें light emitting diode semiconductor device का यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, light emitting diode. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारकोड का उपयोग किसी मशीन द्वारा पठनीय दृश्य पैटर्न में किसी सूचना को ब्लैंक करने हेतु किया जाता है। बारकोड का उपयोग किसी मशीन द्वारा पठनीय दृश्य पैटर्न में किसी सूचना को ब्लैंक करने हेतु किया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, बारकोड का उपयोग किसी मशीन द्वारा रीड इमेज पैटर्न में किसी सूचना को ब्लैंक करने हेतु किया जाता है। मतलब जो बारकोड होते हैं वह क्या होते हैं और वह किसी इंफॉर्मेशन को क्या करने के लिए यूज किए जाते हैं। बारकोड क्या होते हैं? बारकोड आपने देखा होगा प्रोडक्ट पर, किसी वस्तु पर कुछ वर्टिकल लाइन बनी होती हैं जिनके साथ कुछ नंबर भी लिखे होते हैं, यह कहलाता है बारकोड। किसी वस्तु, किसी प्रोडक्ट पर कुछ वर्टिकल लाइंस होती हैं जिनके साथ कुछ नंबर भी लिखे होते हैं, यह कहलाता है बारकोड। बारकोड उस प्रोडक्ट से संबंधित कुछ इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है और बारकोड को स्कैन करने के लिए, मतलब इनपुट करने के लिए, चेक करने के लिए बार कोड रीडर का यूज किया जाता है। बार कोड रीडर जिसे शॉर्ट में ओबीआर कहा जाता है, optical barcode reader. Optical barcode reader एक इनपुट डिवाइस होती है जिसके द्वारा बारकोड को स्कैन किया जाता है, चेक किया जाता है, और जो बारकोड होता है वह किसी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन को एनकोड करके स्टोर करता है। एनकोड मतलब सीक्रेट कोड में बदलकर। तो किसी प्रोडक्ट की जो जानकारी है उसको बारकोड में शो करने के लिए उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन को एनकोड कर दिया जाता है। फिर बारकोड को स्कैन किया जाता है बारकोड रीडर से और उस प्रोडक्ट की जानकारी स्क्रीन पर शो हो जाती है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, encode. Barcode का उपयोग किसी मशीन द्वारा पठनीय दृश्य पैटर्न में किसी सूचना को एनकोड करने हेतु किया जाता है। एनकोडिंग मतलब जो उस प्रोडक्ट की जानकारी है उसको एक कोड में बदला जाता है और वह कोड बार कोड के रूप में शो कर दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, बायोमेट्रिक सेंसर प्रणाली निम्न में से किस विशेषता मतलब फीचर्स को सपोर्ट नहीं करती है। एक अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, बायोमेट्रिक सेंसर प्रणाली मतलब बायोमेट्रिक सेंसर सिस्टम निम्न में से किस फीचर को सपोर्ट नहीं करता है। बायोमेट्रिक डिवाइस से संबंधित क्वेश्चन है। बायोमेट्रिक डिवाइस क्या होती हैं? बायोमेट्रिक डिवाइस कुछ इनपुट डिवाइस होती हैं। इनपुट डिवाइस जो बायोमेट्रिक डिवाइस होती हैं वह इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल होती हैं। बायोमेट्रिक डिवाइस का यूज थंब एक्सप्रेशन को, फिंगरप्रिंट को, फेस को, रेटिना को और वॉइस को इनपुट करने के लिए किया जाता है। यदि हमें किसी यूजर के फिंगरप्रिंट को स्कैन करना है, थंब एक्सप्रेशन को स्कैन करना है, फेस को स्कैन करना है, आंख की पुतली मतलब रेटिना को स्कैन करना है या वॉइस मतलब आवाज को स्कैन करना है, इनपुट करना है, तो उसके लिए हम बायोमेट्रिक डिवाइस का यूज करते हैं। बायोमेट्रिक डिवाइस का यूज किसी यूजर के thumb expression, fingerprint, face, retina और वॉइस को इनपुट करने के लिए, स्कैन करने के लिए किया जाता है। हमसे पूछा गया है बायोमेट्रिक सेंसर प्रणाली निम्न में से किस विशेषता को सपोर्ट नहीं करती है। जो बायोमेट्रिक सेंसर होते हैं, प्रणाली होती है, उसके द्वारा हम किसी यूजर को पहचानते हैं, किसी यूजर की पहचान करते हैं कि कोई यूजर अपने सही रिसोर्स को एक्सेस कर रहा है या नहीं कर रहा है। यह चेक करने के लिए हम बायोमेट्रिक सेंसर सिस्टम का यूज करते हैं, जो कि एक्सेस कंट्रोल को चेक करता है, ऑथेंटिकेशन को चेक करता है, आइडेंटिफिकेशन को चेक करता है, किसी यूजर की पहचान करता है जैसे हमारे आधार कार्ड में हमारे फिंगरप्रिंट स्कैन किए गए, हमारी आंख की पुतली रेटिना स्कैन की गई। जब हमारे आधार कार्ड की इंफॉर्मेशन को चेक किया जाएगा तो उससे हमारी पहचान चेक हो जाएगी, आइडेंटिटी चेक हो जाएगी। इसके लिए यूज किया जाता है बायोमेट्रिक सेंसर सिस्टम का। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो स्पैम ईमेल होते हैं, स्पैम ईमेल मतलब ऐसे ईमेल जो यूजर के लिए हार्मफुल होते हैं, नुकसानदायक होते हैं, जिन्हें जंक ईमेल भी कहा जाता है। इन ईमेल को चेक करने के लिए बायोमेट्रिक सेंसर प्रणाली का यूज नहीं किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, spam email. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपयोगिता मतलब यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है? हमें चार सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं? वह सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर का मेंटेनेंस करते हैं, जो कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को बढ़ा देते हैं, वह सॉफ्टवेयर कहलाते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ऐसे सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर सिस्टम का मेंटेनेंस करते हैं, कंप्यूटर सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ा देते हैं, उन्हें कहा जाता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। हमें चार सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं, हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है। डिस्क डिफ्रेगमेंटर, यह एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। डिस्क डिफ्रेगमेंटर क्या करता है? हमारी डिवाइस में या किसी ड्राइव में, डिस्क में सभी फाइल फोल्डर को रीअरेंज कर देता है। जैसे हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, सीडी है, डीवीडी है, इसमें जो फाइल फोल्डर बने होते हैं उनको प्रॉपर अरेंज करने के लिए डिस्क डिफ्रेगमेंटर का यूज किया जाता है। बैकअप सॉफ्टवेयर, यह भी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। हम किसी फाइल का बैकअप बना सकते हैं और यदि फाइल डिलीट हो जाती है तो बैकअप फाइल से रिस्टोर कर सकते हैं, यह भी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। वायरस स्कैनिंग सॉफ्टवेयर जैसे कि एंटीवायरस, वह भी एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, लेकिन फर्मवेयर एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है। फर्मवेयर तो बायोस प्रोग्राम कह सकते हैं जो कि रोम में स्टोर होता है, जो कि कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए आवश्यक होता है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फर्मवेयर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C firmware. Firmware utility software का एग्जाम्पल नहीं है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप पंक्ति या स्तंभ शीर्षकों के साथ एक कार्यपत्रक सेट करते हैं तो ये शीर्षक नीचे या दाईं ओर स्क्रॉल करने पर दिखाई नहीं देंगे। एमएस एक्सेल 2019 ब्लैंक पेन के साथ इस समस्या का आसान समाधान प्रदान करता है। यदि आप पंक्ति मतलब रो या स्तंभ मतलब कॉलम, शीर्षकों मतलब टाइटल के साथ एक कार्यपत्रक कार्यपत्रक मतलब वर्कशीट सेट करते हैं तो ये शीर्षक नीचे या दाईं ओर स्क्रॉल करने पर हाइड हो जाएँगे, दिखाई नहीं देंगे। एमएस एक्सेल 2019 ब्लैंक पेन के साथ इस प्रॉब्लम का इजी सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। एमएस एक्सेल का एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। एमएस एक्सेल में जब हम रो वाइज या कॉलम वाइज हेडिंग सेट करते हैं और एक बड़ा टेबल बनाते हैं, तो जब हम स्क्रॉल करते हैं हमारे कॉलम की या रो की हेडिंग हाइड हो जाती है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए किस ऑप्शन का यूज किया जाता है? जब हम एमएस एक्सेल में कोई वर्कशीट बनाते हैं, टेबल बनाते हैं और यदि उस टेबल की साइज बड़ी हो जाती है तो हमारे टेबल की जो हेडिंग होती हैं वह हाइड हो जाती हैं, जिनको हाइड होने से रोकने के लिए हम फ्रीज का यूज करते हैं। फ्रीज का, फ्रीज पेन्स नाम का एक ऑप्शन होता है जो कि किसी रो को, किसी कॉलम को या रो और कॉलम को एक साथ फ्रीज कर देता है, फिक्स कर देता है, ताकि स्क्रॉल करने पर वह रो और कॉलम मूव ना हो। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, freeze. MS Excel में फ्रीज पेन्स नाम का एक ऑप्शन होता है जो कि रो और कॉलम को फिक्स कर देता है ताकि स्क्रॉल करने पर वह मूव ना हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, freeze pane. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक हैकिंग या धोखे को संदर्भित करता है जो सुरक्षा उपायों को बायपास करने के लिए किसी अन्य व्यक्ति, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, हार्डवेयर डिवाइस या कंप्यूटर की नकल करता है। ब्लैंक हैकिंग या धोखे को संदर्भित करता है जो सुरक्षा उपायों को बायपास करने के लिए किसी अन्य व्यक्ति, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, हार्डवेयर डिवाइस या कंप्यूटर की नकल करता है। यह क्वेश्चन साइबर सिक्योरिटी से, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से पूछा गया है। साइबर सिक्योरिटी में एक साइबर क्राइम होता है स्पूफ या स्पूफिंग। स्पूफ या स्पूफिंग जिसमें अटैकर या साइबर क्रिमिनल किसी अदर यूजर की पहचान का उपयोग करके कोई साइबर क्राइम करते हैं। जो साइबर क्रिमिनल हैं, अटैकर हैं, वो किसी अदर यूजर की इंफॉर्मेशन को कॉपी करते हैं और उस इंफॉर्मेशन का यूज करके साइबर क्राइम करते हैं। इस अटैक को कहा जाता है स्पूफिंग। तो मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, spoof. Spoof hacking या धोखे को संदर्भित करता है जो सुरक्षा उपायों को बायपास करने के लिए किसी अन्य व्यक्ति, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम या हार्डवेयर डिवाइस, कंप्यूटर की नकल करता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्पूफ। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर के रिजोल्यूशन को किसमें मापा जाता है? प्रिंटर के रिजोल्यूशन को किसमें मापा जाता है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है जो कि प्रिंटर से संबंधित है। प्रिंटर के रिजोल्यूशन को किसमें मापा जाता है? प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर के रिजोल्यूशन को मतलब प्रिंटर की क्वालिटी को किस यूनिट में नापा जाता है, यह हमें यहां पर बताना है। प्रिंटर की क्वालिटी या प्रिंटर के रिजोल्यूशन को डीपीआई में नापा जाता है। डीपीआई में, डीपीआई मतलब dots per inch, dots per inch. Printer की क्वालिटी या प्रिंटर के रिजोल्यूशन को डीपीआई में मापा जाता है, मेजर किया जाता है। डीपीआई का फुल फॉर्म होता है डॉट्स पर इंच। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आपको तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। जीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? जीपीयू का फुल फॉर्म होता है graphics processing unit, graphics processing unit. CPU का full form central processing unit. MPI का full form message passing interface, message passing interface होता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए डीपीआई। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेजर प्रिंटर द्वारा उपयोग की जाने वाली पाउडर में काली स्याही को ब्लैंक कार्ट्रिज कहा जाता है। लेजर प्रिंटर द्वारा उपयोग की जाने वाली पाउडर में काली स्याही को ब्लैंक कार्ट्रिज कहा जाता है। यह क्वेश्चन भी प्रिंटर से संबंधित है। प्रिंटर जो कि एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। लेजर प्रिंटर का क्वेश्चन है, लेजर प्रिंटर एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। नॉन इंपैक्ट मतलब प्रिंटिंग करते समय साउंड कम करता है। यह सबसे अधिक तेज प्रिंटर होता है, फास्ट होता है, जो कि हाई क्वालिटी का आउटपुट प्रदान करता है। लेजर प्रिंटर में सूखा पाउडर, ड्राई पाउडर यूज किया जाता है, जिसे कहा जाता है टोनर। लेजर प्रिंटर के अंदर ड्राई पाउडर, सूखा पाउडर यूज किया जाता है, जिसे कहा जाता है टोनर, और टोनर को कार्ट्रिज के अंदर रखा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B toner. Laser printer द्वारा उपयोग की जाने वाली पाउडर में काली स्याही को टोनर कार्ट्रिज कहा जाता है। लेजर प्रिंटर में जो सूखा पाउडर यूज होता है उसे कहा जाता है टोनर, और टोनर को कार्ट्रिज के अंदर फिल किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कैरेक्टर प्रिंटर है?
निम्नलिखित में से कौन सा कैरेक्टर प्रिंटर है? यह क्वेश्चन भी प्रिंटर से संबंधित है। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा कैरेक्टर प्रिंटर है। कैरेक्टर प्रिंटर मतलब जो एक एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, जिसकी स्पीड सीपीएस में होती है। सीपीएस मतलब कैरेक्टर्स पर सेकंड। कैरेक्टर्स पर सेकंड एक ऐसा प्रिंटर जो एक एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, जिसकी स्पीड को सीपीएस में मापा जाता है। सीपीएस मतलब कैरेक्टर्स पर सेकंड, वह है dot matrix printer. Dot matrix printer, dot matrix printer एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है जो कि प्रिंटिंग करते समय साउंड अधिक करता है, इसका आउटपुट लो क्वालिटी का होता है, स्लो स्पीड में वर्क करता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर एक कैरेक्टर प्रिंटर होता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा डोमेन नाम व्यावसायिक व्यवसायों द्वारा उपयोग किया जाता है? निम्न में से कौन सा डोमेन नेम व्यावसायिक व्यवसायों द्वारा उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन इंटरनेट से संबंधित है। हमें यहां पर चार डोमेन नेम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है ऐसा कौन सा डोमेन नेम है जो कि कॉमर्शियल बिजनेस में यूज किया जाता है। डोमेन नेम क्या होता है? जब आप किसी वेबसाइट को ओपन करते हो तो आपको वेबसाइट का एड्रेस टाइप करना होता है। वेबसाइट के एड्रेस को कहा जाता है यूआरएल। यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। किसी वेब पेज, किसी वेबसाइट को ओपन करने के लिए हमें उसका एड्रेस टाइप करना होता है। एड्रेस कहलाता है यूआरएल। यूआरएल का फुल फॉर्म होता है uniform resource locator. For example, हम एक एड्रेस टाइप करते हैं H T T P W W W dot YouTube dot com. तो हमने यह जो एड्रेस टाइप किया, इस एड्रेस में जो लास्ट पार्ट है डॉट कॉम, यही कहलाता है डोमेन नेम। एचटीटीपी तो हो गया protocol, hyper text transfer protocol, W W W हो गया एक database, world wide web, YouTube हो गया वेबसाइट का नाम और डॉट कॉम कहलाएगा डोमेन नेम। जब भी हमको यूआरएल टाइप करते हैं तो उसका लास्ट पार्ट कहलाता है डोमेन नेम या डोमेन कोड। यह कई प्रकार के होते हैं। हमसे पूछा गया है ऐसा कौन सा डोमेन नेम है जिसका यूज कॉमर्शियल में किया जाता है, कॉमर्शियल पर्पस से, वह होता है dot com. Dot com domain name का यूज कॉमर्शियल वेबसाइट में किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number C. Dot net का यूज नेटवर्क में किया जाता है, डॉट ओ आर जी का यूज ऑर्गेनाइजेशन में किया जाता है, डॉट ई डी यू का यूज एजुकेशनल वेबसाइट में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number C, dot com. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना ज्ञात उपकरण है जिसने हवा से ध्वनि रिकॉर्ड की? निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना ज्ञात उपकरण है जिसने हवा से ध्वनि रिकॉर्ड की? एक कंप्यूटर जीके का क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना ज्ञात उपकरण है जिसने हवा से ध्वनि रिकॉर्ड की, मतलब हवा से ऑडियो को रिकॉर्ड किया, वह कहलाता है फोनोटोग्राफ। फोनोटोग्राफ मतलब यह एक ऐसी डिवाइस है जिसने हवा से ऑडियो को रिकॉर्ड किया और यह एक बहुत ही पुरानी डिवाइस है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, फोनोटोग्राफ एक ऐसी डिवाइस है जिसने हवा से साउंड मतलब ऑडियो को रिकॉर्ड किया, फोनोटोग्राफ। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आज की वीडियो में हमने cpct exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिलते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।